अब हम विद्यूत्रासायनिक स्रेणी या सक्रीता स्रेणी के बारे में जानेंगे विद्यूत्रासायनिक स्रेणी को बनाया गया है ये भी मानक अवस्थाओं पर ही बनाया गया है कि जितने भी धात्वे हैं, उन सब के मानक अवस्था में जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, इलेक्ट्रोड विभाव का मान है, तत्मों के E0 के मान को बढ़ते हुए क्रम की आधार पर जिस स्रेणी में जमाया गया है, उसे हम कहते हैं विद्यूत्रासायनिक स्रेणी, इल एजामपल लेते हैं, F2 इक्वल टू 2F माइनस, तो F2 से 2F माइनस बना, इसका अर्थ है कि F2 दो इलेक्ट्रोड ग्रहन करता है, F2 दो इलेक्ट्रोड ग्रहन कर रहा है, इसका अर्थ है कि वह एक अच्छा ऑक्सी कारक है, तो ये एक अच्छा ऑक्सी कारक है, तो इसके ल काहरण लेते हैं कि H plus है याने hydrogen का हम ले रहे हैं H plus है वो जब एक electron ग्रहन करता है तो half H2 बना तो यहां पर जो इसके लिए SRP है या standard reduction potential है वो शूर्ने प्राप्त होता है तो तीसरा example लेते हैं कि lithium प्लस यदि electron ग्रहन करता है तो वो lithium में परिवर्तित होगा लेकिन इसके लि कपचेन विभाव का मान इसके लिए रिडात्मक प्राप्त हुआ तो इसका अर्थ है कि इसके oxidize होने की जो प्रवृत्ती है वो बहुत ही कम है जबकि F2 के oxidize होने की प्रवृत्ती काफी अधिक है तो उसके लिए SRP value या standard reduction potential का मान उसके लिए धनात्मक है और lithium के लिए SRP क का मान रिडात्मक होता है क्योंकि SRP का मान रिडात्मक है इससे यह समझना है कि इसके oxidize होने की प्रवृत्ती बहुत ही कम है तो लीथियम एक अच्छा अप्चायक है उसके लिए SRP का मान निगेटिव होगा E0 की value उसकी निगेटिव होती है तो वह एक अच्छा अप्चा अप्चायक है उसका बहुत ही कम होता है जिस भी तत्व के लिए हम E0 की value positive देखते हैं तो वह एक अच्छा अप्चारक है और E0 की value जिस तत्व के लिए जितनी ज्यादा निगेटिव होगी वह उतना अच्छा अप्चायक होगा या reducing agent होता है विदूत्रासायनिक स्रेणी की कई सारी विशेस्ताएं हैं जैसे यदि विदूत्रासायनिक स्रेणी को हम देखते हैं तो उपर से नीचे आने पर जो value है वो धनात्मक की ओर जाती है तो सक्रीता का मान उपर से नीचे आने पर कम होता जाता है इसलिए से सक्रीता स्रेणी के नाम से जानते हैं इसमें ज तो जो लीथियम है वो एक अच्छा अपचायक है और जो फ्लोरीन है उसका जो E0 का माहन है वो पॉजिटिव है तो वो एक अच्छा या प्रबल ऑक्सीकारक की तरह कारे करता है जो हाइड्रोजन है उसके लिए वैल्यू शुर्ने दसमलाव शुर्ने शुर्ने वोल्ट यहा अधिक क्रियाशील है और हाइड्रोजन के नीचे हाइड्रोजन से कम क्रियाशील कत्व होते हैं इसके बाद इसकी विशेस्ताओं में हम देख लेते हैं कि E0 का मान ज्यादा रिनात्मक होगा उसकी इलेक्ट्रोन त्यागने की प्रवृत्ति उतनी अधिक होगी और जिसके है वो एक अच्छा ऑक्सिकारक होता है E0 की वैल्यू जितनी अधिक होती है यानि जितना ज्यादा धनात्मक मान होता है तो वहां पर वह एक अच्छा ऑक्सिकारक होगा और उस पर रिडक्शन की क्रिया होगी अप्चैन की क्रिया होगी वह यहां पर कैथोड की तरह कारी क करता है जबकि E0 का मान जिसके लिए जितना ज़्यादा रिनात्मक होता है वह उतना अच्छा अपचायक होगा उस पर ऑक्सीकरण की क्रिया होगी और वह एनोड होगा तो यदि आपको दो इलेक्ट्रोड दिया जाए जिसके लिए E0 की वैल्यू दी गई हो उसको कंपेर करन हो तो आपको सिर्फ यह देखना है कि E0 का मान किसके लिए कम है किसके लिए जादा है रिन और धन के आधार पर भी देख सकते हैं या रिनात्मक मान अधिक है धनात्मक मान अधिक है उस आधार पर भी इसको देखते हैं जैसे यदि हम एक्जामपल लें कि E0 का मान जिंक के के लिए माइनस 0.76 वोल्ट है जबकि कॉपर के लिए शुन दसमलो तीन चार वोल्ट है तो एक माइनस है मतलब वहां पर वह एक अच्छा अपचायक होगा जिंक और कॉपर के लिए जो वैल्यू है वह 0.34 याने पॉजिटीव वैल्यू है तो वह यहां पर कैथोड की तरह का करे करेगा उस पर अपचैन की क्रिया होगी और वह जिंक की तुलना में थोड़ा कम अपचायक होगा वह ऑक्सी कारगोन प्रदर्शित करता है तो यदि दो इलेक्ट्रोड को कंपेर करने दिया जाए तो E0 के मान क्या धार पर हम उसके ऑक्सी कारग प्रवृत्ती और अप हाइड्रोजन से उपर जो होते हैं वे अमल से क्रिया करते हैं अमल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन करते हैं जैसे यहां एक एक एक्जामपल हम लेते हैं कि जो हाइड्रोजन है वो यहां पर बीच में है तो जिंक उससे उपर है जिंक की वैल्यू माइनस 0.76 वो इस समीकरण को देखके आपको समझना है कि हाइडरोजन के उपर जिंक है तो जिंक ज्यादा क्रियाशील है जो H2SO4 में से हाइडरोजन को बाहर निकालती है इसी रियक्षन को हम हाइडरोग्लोरी कमले के लिए भी लिख सकते हैं कि जेडरोजन प्लस 2HCl is equal to ZNCl2 प्लस H2 तो हाइडरोजन गैस उत्पन करने की छमता उसी धातु की होगी जो बिदूत्रा साइनिक स्रेनी में हाइडरोजन के उपर इस्थेत हैं इसका भी हमें उदाहरन ले लेते हैं जिंक की छड़ है जिसको कॉपर सलफेट में डुबाया गया है तो जिंक प्लस CuSO4 is equal to ZNSO4 प्लस Cu तो जिंक अधिक रियाशील है तो कॉपर सलफेट का जो नीला रंग है वो जैसे ही जिंक की रौड कुछ देर तक उस पे डुबा कर छोड़ देते हैं तो उसका नीला रंग जो है वो हट जाता है वो फेड होने लगता है क्योंकि कॉपर सलफेट जो है वो यहाँ पर कॉपर जो है उसमें से जिंक से कम क्रियाशील है तो जिंक कॉपर सलफेट में से कॉपर को विस्थापित कर देती है तो उसका स्थान स्व विरों का मान जितना ज़्यादा निगेटिव होगा वह उतना ही अधिक रियाशील होगा उससे कम क्रियाशील धातू के लवड के विलियर में डुबाया जाएगा तो वह उसमें से उस धातू को विस्थापित करके स्वेम उसकास्थान ले लेती हैं तो इस तरह से cathode की पहचान हो जाए तो हम उस cell के लिए E0 cell या EMF की गढ़ना भी आसानी से कर सकते हैं तो E0 cell equal to E0 cathode minus E0 anode यहाँ पर हम Daniel cell का ही उदाहरण ले लेते हैं Daniel cell यानि यहाँ पर zinc को zinc sulfate में डुबाया गया copper को copper sulfate में डुबाया गया तो यहाँ जो zinc के लिए value है E0 की value वो यहाँ पर minus 0.76 है zinc यहाँ anode की तरह कारे कर रहा है copper की value 0.34 है जो की cathode की तरह कारे करता है उनों मानों को सुत्र में रखते हैं तो प्राप्थ होता है E0 का मान 1.10 volt इस तरह से हम किसी भी दूसरे cell combination का हम E0 cell ग्याद कर सकते हैं या EMF या विदूत वहागवल की गढ़ना कर सकते हैं cell reaction की संभावयता की कैसे हम गढ़ना कर सकते हैं यदि E0 cell की गढ़ना करते समय याने E0 cathode minus E0 anode करके यदि हम दो अर्ध cell के लिए सूत्र में मान रखते हैं और E0 cell की गढ़ना करते हैं और यदि वह धनात्मक आता है अर्थात वह cell reaction संभाव होगा जैसे उदाहरन हम ले लेते हैं एक की iron है Fe equal to Fe2 plus plus 2 electron तो यहां iron में oxykaran की क्रिया हो रही है electron बाहर निकल रहा है iron के लिए जो value दी हुई है वह है minus 0.44 volt दूसरा हम देख रहे हैं जहां अब chain की क्रिया होगी दूसरा अर्था cell जिसमें की copper है तो copper 2 plus plus 2 electron equal to copper तो 2 electron plus हो रहा है इसका मतलब वो electron रहन कर रहा है अब chain की क्रिया हो रही है तो इसके लिए जो value दी हुई है वो दी हुई है E0 का मान 0.337 तो जब E0 cell ज्याद करेंगे तो E0 cell equal to E0 cathode minus E0 anode तो यहां पर जब value रखेंगे तो क्या होगा point चुकि यहां पर जो copper है वो cathode की तरह कारे कर रहा है तो cathode की value को रखेंगे तो यहने point 337 minus फिर minus 0.44 volt तो सबको जोडने पर जो value आती है वो plus point 777 volt तो यहां जो value आई वो धनात्मक आई इसी तरह से Daniel cell का भी उदारण हमने देखा उसके लिए जो value थी 1.10 volt दोनों हिस्थिती में जो E0 का मान है वो धनात्मक प्राप्थ हुआ अर्थात ऐसा cell reaction संभव है जिसके लिए E0 का मान धनात्मक प्राप्थ होता है विदूत्रासायनिक स्रीनी की साहता से हम ऑक्सिकारक एवं अपचायक की पहचान भी कर सकते हैं हमने देखा कि कैसे E0 का मान जितना जखादा धनात्मक होगा वह एक अच्छा पर ले लेते हैं कि जिसके लिए E0 का मान जितना ज्यादा रिणात्मक होता है इलेक्ट्रोन का प्रवाह उस धातू की तरफ हो गा जिसके लिए E0 का मान धनात्मक होता है तो यहाँ पर हम एक उदाहरण ले रहे हैं कि यदी पोटेशियम, जिंक और लेड है तो इसके लिए E0 का मान रिनात्मक है और दूसरा हम ले रहे हाइडरोजन, कॉपर और मरकरी इसके लिए E0 का मान धनात्मक है रिनात्मक वाले धात्व के E0 के मान की तरफ से इलेक्ट्रोन का प्रवा उस तरफ होगा जिधर E0 का मान या जिस तरफ ऐसे धात्वे हैं जिसके लिए E0 का मान जितना ज़्यादा धनात्मक है तो यहां पर हम सक्रीता श्रेणी के आधार पर इस चीज़ को भी पहचान सकते हैं अगला हम देखते हैं धात्वों की क्रिया शील्टा धात्वों में देखा गया है कि जिस भी धात्वों के लिए E0 का मान जितना जादा रिनात्मक होगा उसकी करिया शीलता उतनी ज़ादा होगी जबकी अधात्मों के लिए E0 का मान जितना ज़ादा धनात्मक होगा वह उतना जदा करिया शीलता को दर्शाएगा यहाँ अधात्मों के केस में तो यहां पर धात्वो की क्रियाशीलता के क्रम को देखिए E0 के मान के आधार पर E0 का मान जितना ज़्यादा रिनात्मक है उस आधार पर AG उससे ज़्यादा क्रियाशील है कॉपर उससे ज़्यादा टीन फिर निकिल आईरन जिंक और सोडियम तो यहाँ पर E0 का मान इतना अधिक रनात्मक हो रहा है, क्रियाशीलता भी बढ़ रही है दूसरा हम ले रहे हैं कि अधातुओं के लिए E0 का मान जितना ज़्यादा धनात्मक होगा वह उतना ज़्यादा क्रियाशील होगा तो यहाँ F2 जादा क्रियाशील यह जादा अच्छा ओक्सीकाराख होता है फिर ओक्सीजन फिर क्लोरीन फिर ब्रोमीन और फिर आयोडीन तो यहाँ पर क्रियाशीलता का करम इस प्रकार होगा विद्यूत वाहक बल और विभुवांतर में अंतर विद्युत्वाहक बल यह इलेक्ट्रोडों के मध्य विभुवांतर है जब परिपत में कोई विद्युत्धारा प्रवाहित नहीं होती है जबकि विभुवांतर यह सेल के दोनों इलेक्ट्रोनों के विभुवों का अंतर है जब सेल द्वारा परिपत में विद्युधारा प्रवाहित की जा रही हो EMF या विद्युत्वाहक बल किसी सेल से प्राप्त होने वाला अधिक्तम वोल्टेज है और विभुवांतर कमान EMF से हमेशा कम होता है विद्धुत्वाहक बल सेल के EMF द्वारा गर्णा किया गया कार्य सेल से प्राप्त होने वाला अधिक्तम कार्य होता है सेल के विभुवांतर द्वारा गर्णा किया गया कार्य सेल से प्राप्ट अधिक्तम कारे से कम होता है सेल के EMF को विभव मापी द्वारा मापा जाता है और विभवांतर किसी भी वोल्ट मीटर द्वारा मापा जाता है अब हम विद्यूत्रासायनिक सेल एवं गिब्स उर्जा के बारे में जानेंगे कि विदूत्र रसाइनिक सेल के साथ गिपशूर्जा का कैससा संबंद हैं। गिपशूर्जा के अबारे में हम जानते हैं अधिक्तम उपयोगी कारें जिसे कैपिटल G से दर्शाया जाता है। तो यदि कोई cell reaction होता है और वहाँ पर कोई लाब दायक कारे भी होता है और ये सारी चीजे standard temperature, pressure पर होती है तो यहाँ पर जो मुक्त उर्जा में कमी है यहने delta G की value यदि जितनी ज़्यादा रिणात्मक होती है वहाँ पर यह माना जाता है कि उतना ही अधिक लाब दायक कारे हो रहा है इस्थिर ताप एवमदाप पर जो G का मान है वह G के मान में कमी के बराबर होता है यहाँ पर जब विद्यूधारा की कोई भी मात्रा cell के विभूांतर की ओर लिजाई जाती है तो यहाँ विद्यूती कारे होता है यह जो विद्यूती कारे है वो विद्यूत की मा कारे बराबर एन एफ और फल्ट को और इसी चीज को मानत के लिए लिया जाएगा तोероड़ को, तो विद्योती कार्य के लिए हमने निकाला nf divided सोर्जा में कुद लिए हम Shins family की value हम ले रहे हैं 96500 कुलाम यहां पर equal to minus delta G तो minus delta G यहने मुक तूर्जा में कमी तो जो विद्यूती कारे हुआ है वह मुक तूर्जा में कमी के बराबर है तो यदि मानक अवस्था में लिया जाएगा तो NFE को हम लिखेंगे NFE0 तो delta G बराबर NFE है और E बराबर यदि E0 है मानक अवस्था है तो यह value हो जाएगी delta G0, delta G भी यहां पर 0 दर्शा रहे है याने मानक अवस्था में मुक तूर्जा परिवर्तन को बता रहे है तो delta G0 equal to minus NFE0 तो इस तरह से यह formula हमारे पास आएगा कि मानक मुक तूर्जा में परिवर्तन जो है वह किस प्रकार से विद्यूती कारिक से संबंदित होता है तो minus NFE0 तो यदि किसी प्रश्ण में E0 की value दी हुई है उस आधार पर हम उस सेल के लिए मुक तूर्जा परिवर्तन की गढ़ना कर सकते हैं किसी भी विद्यूत्रासायनिक सेल में जो सेल का विभव है और जो अभिकारक और उत्पात का सांद्रन है उनके मध्य संबंद को स्थापित करने के लिए नंस्ट द्वारा समिकरन दिया गया क्योंकि सामानी अवस्था में हम या 298 Kelvin टेंप्रेचर पर वन मोलर कंसेंट्रेशन पर हम आसानी से किसी भी सेल के सेल विभव की गढ़ना कर सकते हैं लेकिन यदि अभिकार को उत्पादों के सांद्रता में परिवर्तन होता है तापमान में परिवर्तन होता है तो ऐसी स्थिती में हम सेल विभव की गढ़ना कैसे करें इसके लिए नंस्ट द्वारा समिकरन दिया गया जिसे हम नंस्ट समिकरन के नाम से जानते हैं तो नंस्ट समीकरन को पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम देखेंगे कि कैसे इन्होंने संबंध को स्थापित किया इसको पहले नंस्ट समीकरन के रूप में हम पढ़ेंगे कि कैसे सेल के साथ जो अभिकारक और उत्पाद की जो सांद्रता है उसका संबंध इन्होंने कैसे स्थ और उसके बाद हम EMF की गढ़ना कैसे करते हैं उस चीज़ को सीखेंगे तो इसके लिए एक छोटा सा डेरिवेशन है यहाँ पर यदि हम देखें A A plus B B equal to C C plus DD यहाँ शो हो रहा है कि A और B की क्रिया से C और D बना तो A और B यहाँ पर अभिकारक है और C और D यहाँ पर हम देखें तो इसके लिए उपर होता है उत्पादों के मोलर सांधरिता का गुड़नफल और नीचे होता है अभिकारकों के मोलर सांधरिताओं का गुड़नफल तो Q बराबर Q यहाँ पर अभिक्रिया लब्धी को बताता है तो यहाँ Q बराबर है C बड़े ब्रेकेट में बड़ा ब्रेकेट यहां पर C की सक्रिय मात्रा को याने C की सांध्रता को दर्शाता है तो बड़ा ब्रेकेट C फिर उसके घात में C लिखे जो यहां पर सांध्रता को दर्शा रहा है फिर D बड़े ब्रेकेट में फिर उसके उपर स्मॉल डी लिख रहे है घात में बटे में लिख रहे हैं, A, A को भी बड़े ब्रेकेट में, B को भी बड़े ब्रेकेट में, और उसके लिए जो भी मोलों की संख्या है, उसको घात में के उपर हम ले लिखा, कि A, उपर small a, फिर B, उसके उपर small b, तो इस तरह से Q को हम गढ़ना कर सकते हैं, जो G, A है, यहाँ पर G, A, G एक मोल A के लिए साम्य अवस्था पर गिब्स उर्जा है, इसी तरह से हम G, B निकाल सकते हैं, जो एक मोल B के लिए साम्य अवस्था पर गिब्स उर्जा है, C के लिए रिकालेंगे G, C, जो की एक मोल C के लिए साम्य अवस्था पर गिब्स उर्जा को दर्शाता है, यदि G D कहा जाए तो एक मोल D के लिए सामय अवस्था पर गिप सूर्जा को दर्शाता है गिप सूर्जा अधिक्तम उपयोगी कारे या लाबदायक कारे के रूप में हमने पिछले पार्ट में देखा तो यहाँ पर G C equal to G 0 C यहाँ पर प्लस R T बड़े ब्रेकेट में लॉग C तो यहाँ L N के रूप में लिया जा रहा है नैचुरल लॉग इसलिए L N लिख रहे हैं L N बड़े ब्रेकेट में C तो पहला जो संबंध हमें प्राप्त हुआ यान्ने वो है G C के लिए जो की C है R T लॉग C यही संबंध हम सभी के लिए ग्याद करेंगे कि यदि G D है equal to G 0 D plus R T लॉग D सब D जो है यह भी बड़े ब्रेकेट में है जो की सान्रता को व्यक्त करता है इसके बाद है G A equal to G 0 A plus R T लॉग A B के लिए निकालेंगे तो G B equal to G 0 B plus R T यहां पर लॉग B के लिए होगा तो यह चारों जो आपने equation देखा यह G के साथ या G A के साथ G 0 A को बताता है या G B के साथ G 0 B के संबंध को बता रहा है तो इस तरह से हम यह संबंध को देखते हैं Q equal to क्या देखा हमने अभिक्रिया लब्धी तो इसी संबंध को यदि हम मुक्तूर्जा परिवर्तन एबं विद्यूती कारे के साथ स्थापित करें तो वह हमें प्राप्त होगा डेल्टा जी बराबर डेल्टा जी जीरो प्लस आर्टी लॉग सी सी इन्टू डी डी अपॉन ए ए और बी बी तो यह जो A, A कह रहे हैं, इसका मतलब है कि A की सांदरता, B, B कह रहे है, मतलब B की सांदरता, जितने भी उसके मोल है, उसको हमने घात में लगाया है, और जो बड़ा ब्रेकेट है, वो यहाँ पर इसकी सक्रिय मात्रा को दर्शाता है, अभिक्रिया लबधी है, याने क्यों ह उसकी value हमने देखा कि वहाँ पर जो अभिकारक है वह नीचे की और उसकी सांदरता जो उत्पाद है उसकी सांदरता उपर है तो अभिक्रिया लबदी को हम कह सकते हैं कि उत्पादों के molar सांदरताओं के गुड़नफल एवं अभिकारकों के molar सांदरताओं के गुड़नफल के अनुपात को कहते हैं तो यही सम्बंध हम यहाँ पर फिर से स्थापित कर सकते हैं कि डेल्टा जी बराबर डेल्टा जी जीरो प्लस आर्टी लॉग क्यू यहाँ पर लॉग जो है नैचुरल है इसलिए इसे लन लिखा जा रहा है डेल्टा जी की वैल्यू माइनस एन फी होत जी जीरो एकवल टू होगा माइनस एन फी जीरो प्लस आर्टी लॉग क्यू यदि यहाँ पर इस सम्बंध को और सरल किया जाए तो ई बराबर ई जीरो माइनस आर्टी अपॉन एन फ लॉग क्यू तो यहाँ पर नैचुरल लॉग है इसलिए एलन लिया जा रहा है यदि य जीरो थी आर्टी अपॉन एन फ लॉग एलो जी लॉग टेन बेस और क्यू लिखा जाएगा तो यह एक संबंध है नंस्ट समीकरण इस आधार पर हम किसी भी ऐसे सेल के लिए एकी वैल्यू ग्याद कर सकते हैं जहां पर टेंपरेचर चेंज भी हो सकता है सांद्रता में प समीकरण की साहता से किसी भी सेल के सेल विभो की गढ़ना कर सकते हैं रासायनिक सेल के लिए नंस्ट समीकरण को किस प्रकार गढ़ना कर सकते हैं यह सीख लेते हैं रासायनिक समीकरण में यदि हम यहां पर सामान ये एक एलेक्ट्रोड जो अभी करिया है वो ले लेते हैं क यदि एक electrode है M, तो उस पे up chain की क्रिया हो रही है, मान लेते हैं, कि M N plus plus N electron से वह एक धात्तु पे परिवर्थित हुआ M, क्योंकि वो electron ग्रहन किया, तो यहाँ पर हम उसके मान लेते हैं, कि up chain की क्रिया हो रही है, वहाँ पर, तो यहाँ जो Nonsted Equation हमने सीखा था पहले, उसी क को यहाँ apply करेंगे, कि E M N plus by M, M N plus by M, यहने यहाँ पर, जो E है, वो यहाँ पर E, पूरे cell के लिए, cell विबह की गढ़ना, जहाँ पर M धात्तु है, जो की उसके solution में डूबा हुआ है, उसी धात्तु के solution में, लवड के विलियन में वो डूबा हुआ है, तो ऐसे cell के लिए हम नंस्ट समीकरन के द्वारा E की गढ़ना कर रहे हैं, इक्वल टू E 0 M N plus by M minus R T upon N F log M, उपर है, मतलब धात्तु, और नीचे जो M N plus है, उसकी सांद्रता, दोनों को ही बड़े ब्रैकेट में लिया गया है, यह दोनों भी सांद्रता को व्यक्त किया जा रहा है, धातु आयनों की मोलर सांद्रता है, T temperature, R gases तो R की value आप सभी जानते हैं कि अलग-अलग होती अलग-अलग units में, तो यहां जो माना गया है वो है 8.314 Joule प्रती Kelvin प्रती मोल, N जो है वो इलेक्ट्रोनों की संख्या है, कितने इलेक्ट्रोनों का आदान प्रदान यहां पर हो तो इन सभी मानों की आफशक्ता हमें पड़ेगी संख्या समीकरण में, अब हम E MN plus by M equal to E0 MN plus by M minus 2.303, अब यह जो 2.303 है वो log 10 आधार लेने पर यहां multiply करना है, 2.303 RT upon NF log 10 M upon MN plus तो यह जो समीकरण है, यह जो मान दिया गया है, इन सभी मानों को हम एक गड़ना कर लेते हैं, कि मानों को गड़ना करने पर क्या value आईगी, जैसे R कमान हमने देखा 8.303, 1, 4 ले रहे हैं, temperature यहां मान लेते हैं कि 298 Kelvin है, तो इन सभी मानों को जब हम गड़ना करते हैं, तो एक value प्राप्त होती है, 0,10, 0,59, 1, तो बटा N, N जो है वो change होगा, N इलेक्ट्रोनों की संक्या वो बदल सकती है, इसलिए N को हम कोई standard नहीं मानेंगे, N change हो सकता है, तो यह लिखा हमने, तो अब जो सूत्र हमारे पास आया है, वो E MN plus by M equal to E 0 MN plus by M minus 0,10, 0,59, 1 upon N, log उपर M S upon MN plus, यह जो M S है, वो यहाँ पर धातू है, जिस धातू में क्रिया हो रही है, जिस धातू इलेक्ट्रोनों को लिया गया है, solid state में, और उसका जो solution है, वो MN plus को शो कर रहा है, तो जो धातू है, वो यहाँ पर अप्चाहित अवस्था हो गई, और जो यहाँ पर विलियन लिया गया है उसी का, वो है यहाँ पर उसकी ओक्सिक्रित अवस्था, तो इस समीकरण को हम अब लिख सकते हैं, E MN plus by M equal to E0 MN plus by M minus 0.059 एक बटा N log उपर अप्चाहित अवस्था और नीचे ओक्सिक्रित अवस्था, इसी को हम यदि प्लस साइन लगाएंगे इस तरफ तो यह हो जाएगा उपर उक्सिक्रित अवस्था और नीचे अप्चाहित अवस्था, यदि ठोस की सांद्रता जो भी यहाँ पर लिया जा रहा है लेक्ट्रोड, उसकी सांद्रता को इकाई मान लें, तो इकाई मानने पर उपर हमारे पास एक होगा, तो एक बटा MN प्लस के रूप में भी इसको दर्शा सकते हैं, यदि किसी भी इलेक्ट्रोड की सांद्रता को हम इकाई मान लें, इलेक्ट्रोड जो की हाँ ठोस अवस्था में है, तो M S के स्थिती में जो है M S बड़े ब्रेकेट इक्वल टू 1, यानि इसको इकाई मान लिया जाए, तो 1 अपॉन M N प्लस बड़े ब्रेकेट को क्लोज करके, ऐसे इसको शो कर सकते हैं, तो नंस्ट समीकरण को जब हम प्रदर्शित करते हैं, तो याद रखने का एक हमारे पास तरीका रहता है, कि यदि पॉजिटिव साइन है, सामने यदि पॉजिटिव साइन है, और उपर क्या होगा oxidized state और नीचे होगा reduced state, तो इसको याद रखने के लिए हम एक शब्द रखते हैं, prince of Rome, याने pre, prince याने positive of Rome, याने उपर oxidized state और नीचे reduced state, कई बार नंस्ट समीकरण के question बनाते समय, आप लोग गलतियां करते हैं, तो इसलिए ये छोटा सा ट्रिक आप याद होगे prince of Rome, याने positive sign यादी है समीकरण में, तो उपर oxidized state और नीचे reduced state, oxidized stage है यहाँ पर तो उपर रहेगा और reduced है तो नीचे रहेगा, यादी सामने positive sign है, यादी negative sign होगा तो उपर reduced state होगा और नीचे oxidized state होगा